नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य धनराज, englishwizard चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग करने वाले हैं figure of speech के दो नए और वर्ड्स, metonymy और आपका synecdoche. जैसा कि हम लोग लास्ट वाले वीडियो में पैनग्राम और पैलिंड्रोम के बारे में मैंने आपको बताया था, वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग था। और ये वीडियो आपके एग्ज़ाम के लिए, जैसे टीचिंग एग्ज़ाम से आपका CTET या किसी का स्टेट टेट या SUPERTET या किसी अन्य एग्ज़ाम्स में ये वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन के बेसिस पर पूछा जा सकता है। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं metonymy और synecdoche के बारे में, देखते हैं इनका मतलब क्या होता है। वीडियो को अंत तक देखेंगे तो आपको बहुत ही बेहतरीन जानकारी मिलने वाली है। चलिए देखते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने पहला जो वर्ड दिया गया है metonymy लिया है। मेटोम-, metonymy एक तरह का नाउन होता है और ये countable है, इसका प्लूरल बनाया जा सकता है। और इस figure of speech का मतलब क्या होता है, आप देखिए ये डेफिनेशन के तौर पे पूछा जा सकता है या फिर वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में जो स्टेटमेंट्स आते हैं तो चार ऑप्शंस में आपको उसी तरीके से डेफिनेशन में पूछा जा सकता है। और इसके एग्जाम्पल्स भी आते हैं हमारे एग्ज़ाम में, तो एग्जाम्पल के साथ हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे। एक्चुअली metonymy एक ऐसा figure of speech होता है जिसमें क्या होता है कि वो एक नेम चेंज का एक क्राइटेरिया है। जैसे किसी भी एक चीज़ का नाम परिवर्तित करके हम दूसरी चीज़ में ले लेते हैं। हम आपको एग्जाम्पल के साथ इस चीज़ को बताएंगे। लिखा है it means name change, it is the use of an quality for the things. और यही जो क्वालिटी है, this quality suggest the things associated with it. अब इसका हम लोग आगे की स्लाइड में देखते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है metonymy का। A figure of speech in which the name of one object is substituted for something closely associated with it. तो ये एक, एक ऐसा figure of speech है जिसमें किसी भी एक चीज़ का जो, अ, नाम है या उसका जो ऑब्जेक्ट है उसको हम सब्सटीट्यूट करते हैं किसी दूसरी चीज़ के साथ क्लोजली, बहुत ही क्लोज होता है। जैसे एग्जाम्पल में आप देख रहे हैं, एग्जाम्पल में लिखा है the White House, the White House declared that we are at war with Mars. White House ने ये डिक्लेयर किया कि हम लोग की जो लड़ाई है मार्स से है। यहाँ मार्स का मतलब मार्स पर पहुँचने से है। अब यहाँ व्हाइट हाउस का मतलब यहाँ पर देखिए, व्हाइट हाउस में देखिए क्या है कि जो the White House is a metonymy for the President of the United States. आप जानते हैं यूनाइटेड स्टेट्स का जो President है वो कहाँ पर जो ऑफिशियल उसका जो ऑफिस है वो व्हाइट हाउस है। वहीं से वो किसी भी चीज़ का आदेश या ऑर्डर देता है तो वही डिक्लेयर करता है, ये कहने का मतलब है। जैसे कि पार्लियामेंट और ये चीज़ है। उसके बाद में जैसे दूसरे एग्जांपल में दिया गया है after leading a rebellion he seize the throne. तो यहाँ पर जो थ्रोन है वो किंगशिप या जो राजा का पावर है उस चीज़ को ये डिनोट कर रहा है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, मैंने फिगर और उनके इमेजेस भी लगाए हुए हैं। तो metonymy का मतलब ये है। फॉर मोर एग्जांपल्स आगे हम लोग देखते हैं। एग्जांपल में जैसे दिया है क्राउन फॉर किंग, Pen for writer, purse of money, इस तरह का एग्जाम्पल के तौर पे आएगा आपका। जैसे कि ये एग्जाम्पल दिया गया है the pen mightier than sword. यहाँ पर कहने का मतलब ये है जो पेन की ताकत है वो आ, कलम की ताकत जो है वो आ, तलवार की ताकत से ज़्यादा है। यहाँ पर पेन का मतलब कोई भी चीज़ है, यहाँ इंटेलेक्चुअल्स की बात करता है और यहाँ स्वार्ड जो है तलवार, यहाँ पर जैसे कि योद्धा की बात करता है, या ये कहने का मतलब है। उसके बाद में जो दूसरा हमारा एग्जाम्पल है वो दिया गया है grey hairs should be respected. यहाँ पर ग्रे हेयर का मतलब है हमें बूढ़े लोगों का, जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनका रिस्पेक्ट करना चाहिए। जैसे कि उनके जो बाल हैं जब वो बूढ़े हो जाते हैं तो ग्रे हो जाते हैं, पक जाते हैं, वाइट कह सकते हैं उनको, एक्चुअली ग्रे कहा जाता है। जैसे नेक्स्ट एग्जांपल में दिया है I am addicted to the bottle, तो यहाँ पर बोतल का मतलब है वाइन से, ये कहने का मतलब है वाइन से है। तो वो अलग बात है, लोकल लोग भी बोलते हैं, कई बार लोग बोलते हैं बोतल ले आइए, कहने का मतलब यहाँ पर उसके जो विस्की हो सकती है वो तो डिपेंड करता है उनके ऊपर कि वो क्या पसंद करते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल जैसे दिया गया है आपका I have read Shakespeare's, तो यहाँ शेक्सपियर्स का मतलब है कि शेक्सपियर्स के जो प्लेज हैं या जो वर्क्स हैं उनकी बात हम करते हैं। तो Metonymy आपको समझ में आया कि हम किसी भी चीज़ को एक सब्सटीट्यूटेड नाम देते हैं जिससे हमें ये डिनोट कर सके। जैसे मैंने ग्रे हेयर्स को ओल्ड लोगों की बात करी, White House से President की बात करी, यहाँ पर बोतल को वाइन से डिनोट कर रहे हैं और क्राउन को जो है राजा से, पेन को राइटर से, इस तरह का। तो ये आपका Metonymy हुआ। इसके बाद में हम लोग देखेंगे synecdoche. और भी एग्जांपल्स दे, देखा मैंने एक एग्जांपल दिया है Metonymy का, Literature से सेट किया है, Julius Caesar का है ये जो है आपका Julius Caesar का Act I जो William Shakespeare का है, उसमें से जब Mark Anthony जो है वो एक स्टेटमेंट देता है, कहता है Friends, Romans, countrymen, lend me your ears. यहाँ पर कहने का मतलब है जब वो भाषण देता है लोग, वो बोलता है दोस्तों, रोम के वासियों, देशवासियों, आप मुझे अपने कान उधार दीजिए। यहाँ पर कानों को उधार देने का मतलब क्या है कि वो जो उपदेश देना चाहता है उस चीज़ को जो है ध्यान से सुनने की बात कही गई है। Mark Antony uses ears to say that he wants the people present to listen to him attentively. It is a metonymy because he the word ears replaces the concept of paying attention. तो जो ये एक मैंने Literature में आपको बता दिया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये जैसे आप कोई भी एग्ज़ाम्स देते हैं P G T, P R T, T G Ts, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं figure of speech दिया गया है आपका सिनेकडकी, इसको जो है प्रोनाउंशिएट क्या करते हैं, सिनेकडकी। देखिए सिनेकडकी में थोड़ा सा कंफ्यूज करेगा आपको Metonymy से, तो इसको बहुत ही सावधानी से समझने की कोशिश है। लिखा है it is a form of metonymy, ये एक Metonymy का ही फॉर्म है इन विच, जिसमें a part is used for the whole, एक पार्ट को हम पूरी चीज़ से डिनोट करते हैं और या फिर हम एक पूरी चीज़ को एक पार्ट से डिनोट कर देते हैं। तो और भी यहाँ पर दिए गए हैं कुछ definitions. A figure of speech in which a part of something is used to represent the whole thing. ये दोनों होता है, होल थिंग को पार्ट में या पार्ट को पूरी चीज़ में डिनोट कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल जो है दिया गया है, इसमें सेट किया मैंने, I have four mouths to feed at home. यहाँ माउथ्स जैसे कहने का मतलब है कि I have four mouths, मैं मुझे चार लोगों को खाना खिलाना पड़ता है। यहाँ पर कहने का मतलब है कि भाई खाना तो मुंह से ही हम लोग खाते हैं, तो यहाँ पर जो चार लोग एक फैमिली है उसमें मेंबर्स जो हैं वो चार हैं जिनको वो खाना खिलाने का मतलब यहाँ पर है। जैसे कि ब्रिंग होम the बैगन, रोजी रोटी काम काम करता है तो चार लोगों को खाना खिलाने की मतलब यहाँ पर है कि वो जो भी कमाता है उसको चार लोगों का पालन पोषण करना पड़ता है। तो यहाँ पर चार लोगों को माउथ से यहाँ पर उनके खाने के खर्च की बात कही गई है। तो यहाँ पर synecdoche बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके हम और भी एग्जांपल्स लेंगे, इसके तो हम और भी एग्जांपल्स लेंगे। चलिए देखते हैं आगे भी कुछ एग्जांपल्स होंगे। जैसे एग्जांपल दिया गया है, पहला जो एग्जांपल है यहाँ पर five more hands are needed. तो इसका कहने का मतलब है मुझे पांच और हाथ चाहिए या मुझे ज़रूरत है। अब यहाँ हाथों का मतलब यहाँ लोगों से है। जैसे कि आप कोई काम करना चाहते हैं उसमें पांच लोगों की ज़रूरत है, तो कई बार हम ऐसा सीधा यूज़ नहीं करते। एक तरह का एक फिगर का figure of speech का मतलब ही होता है किसी भी चीज़ को घुमा फिरा के बात करना। तो यहाँ पर हैंड्स का मतलब लोगों से है। उसके बाद में सेकेंड आप एग्जांपल देख सकते हैं, जैसा कि दिया गया है all the best brains in Europe could not solve the problem. यहाँ पर बेस्ट ब्रेन्स की बात कही गई कि सारे के सारे जितने भी बेस्ट ब्रेन्स थे यूरोप में, उन लोगों ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाया या वो सक्षम नहीं थे। यहाँ पर बेस्ट ब्रेन्स का मतलब है इंटेलिजेंट लोग, जो भी उनको लगता था कि हमारे यूरोप में जितने भी इंटेलिजेंट लोग हैं उनको बुलाइए और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करिए, तो भी उन्होंने सॉल्व नहीं कर पाया। यहाँ बेस्ट ब्रेन्स, क्योंकि ब्रेन्स का मतलब मस्तिष्क से है जो कि हमारा काम करता है किसी भी चीज़ को सॉल्व या इंस्ट्रक्शंस देने के लिए। उसके बाद में लिखा गया I am a poor creature. तो यहाँ पर पुअर क्रिएचर जो है वो आदमी को कहा जाता है। आदमी जो है वो सबसे कमज़ोर प्राणी है इस पूरे दुनिया में, ये कहने का मतलब है। नेक्स्ट, अब जो और भी कुछ स्लाइड्स में आप फॉर मोर एग्जांपल्स, छोटे छोटे एग्जांपल्स जो हमारे आते हैं एग्ज़ाम्स में, जैसे सेल्स दिया गया है। यहाँ पर सेल्स को हम पूरे शिप से डिनोट कर देते हैं, क्योंकि पानी के जहाज़ को हमें सेल करना पड़ता है, उसको चलाने का मतलब जैसे कार को ड्राइव करते हैं। यहाँ पर हायर्ड हैंड्स जैसे दिया गया है, तो हायर हैंड्स का मतलब यहाँ पर जैसे हम किसी वर्कर को हायर करते हैं तो यहाँ पर वर्कर्स को हम हायर्ड हैंड से डिनोट कर सकते हैं। उसके बाद में जैसे हेड दिया गया है, अब हेड मतलब सर, जैसे सिर है, किसी भी आदमी का हो सकता है या किसी जानवर का हो सकता है, तो हम डिनोट करते हैं। उसके बाद में जैसे कि ब्रेड है, ब्रेड को हम जैसे बोल देते हैं कि रोजी रोटी, जैसे हिंदी में बोलते हैं कि रोजी रोटी से डिनोट करते हैं, फूड से या मनी से। उसके बाद में जैसे wheels दिए गए हैं, wheels जैसे आ सेट ऑफ wheels, तो एक व्हीकल बन जाता है पूरा का पूरा, या कार को हम आ सेट ऑफ wheels भी बोल सकते हैं। जैसे बूट्स को हम सोल्जर से डिनोट करते हैं, क्योंकि सोल्जर्स क्या है, बूट्स पहनते हैं। बबली दिया गया है, बबली को हम शैम्पेन से डिनोट करते हैं। शैम्पेन एक तरह की जो है शराब होती है, आप जानते होंगे। ग्लासेस यूज़ करते हैं हम लोग, ग्लासेस जैसे आई वियर, चश्मा जिसको बोलते हैं, जो ग्लासेस हम यूज़ करते हैं, ये कहने का मतलब। और भी फॉर आप, आपको एक अच्छा सा एग्जांपल देते हैं, जैसा कि हम लोग इंडियन बॉलीवुड सिनेमा में एक आपने डायलॉग सुना होगा कि जैसे कि जब किसी भी एक्टर को किसी एक्टर से प्यार होता था तो पुरानी फिल्मों में वो उसके पिताजी से उसका जैसे वो बोलता है बाबूजी मुझे कमला का हाथ चाहिए या मैं हाथ मांगने आया हूँ, तो इसका मतलब यहाँ हाथ से क्या करेगा, उसका कहने का मतलब है वो उससे शादी करना चाहता है, ये कहने का मतलब है। यहाँ हैंड्स का मतलब जो है कमला है। तो इस तरह का उसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं जो आपका synecdoche है। किसी भी होल चीज़ को पार्ट में या पार्ट को होल में हम रिप्रेजेंट करते हैं। और उसके बाद में जो metonymy था हमारा, उसको हम किसी भी एक चीज़ को सब्सटीट्यूट कर देते हैं उसके क्लोजली मीनिंग से, उसको हम metonymy बोलते हैं। कई बार ये कन्फ्यूजन होता है metonymy और synecdoche में। तो दोस्तों ये जो figure of speech है इसको आप ध्यान से देखेंगे और ऐसे ही हम लोग और भी figure of speech आपको देते रहेंगे। ये वीडियो कैसा लगता है आप इसको लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो को देखने और सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।